करना क्या क्या पड़ता है यार इसके लिए। नंबर वन आपको इंटीग्रेशन आना जरूरी है। नंबर टू आपको जिनको स्टार करा हुआ है वो आपको कंपलसरी करने हैं और जिनको स्टार नहीं किया हुआ है वो आपको प्रैक्टिस में रखने हैं। केस टू और केस थ्री दोनों बाय वन गेट वन के स्कीम के अंडर भी आते हैं। ये मैंने बहुत अच्छे से सिखाया हुआ है केसेस का भी सारा का सारा element. And this is very least asked case जो कि केस नंबर थ्री मैंने यहाँ पे बोला हुआ है। इसका मतलब है ये short cut method, उसके साथ general method and method of variation of parameter, ये जो मैंने तीन ब्रैकेट करके आपको दिखाया हुआ है, ये सिंपल सी strategy बताता हूँ भाई साहब। फोरियर और जेड इन दोनों को आप पढ़ना शुरू करो। मुझे पर्सनली लगता है ये क्या लगता है सर आपने इसके सवाल जो है वो एग्जाम में आए हुए दिए, भाई साहब पीडीएफ देख लो। हाय हेलो नमस्ते दोस्तों, this is Raunak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म Aalsi Engineer पे। आजकल का ट्रेंड मैं आपको बता देता हूं कि यार जब भी कभी इंजीनियरिंग की कोई एग्जाम होती है ना, तब उसके बाद पहले तो वो उसका टाइम टेबल आता है और उसके बाद बच्चे पढ़ाई करना शुरू करते हैं। लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर जो बच्चे नहीं करते हैं वो है कि उसका प्लानिंग। और आज मैं इसीलिए आपके सामने हूं, आप सबको पता है कि आपकी एग्जाम है इन सेमेस्टर की, तो इन सेमेस्टर के लिए लास्ट मिनट strategy क्या होनी चाहिए, किस तरीके से पढ़ाई करनी है, और तो और यार प्रीवियस पेपर्स का तो एनालिसिस चाहिए ना यार। तो ये सारी चीजें मैं आपको आज बताने वाला हूँ। मीन
पंद्रह साल से इंजीनियरिंग पढ़ा रहा हूं, हर एक चीज से वाकिफ हूं। क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, सब कुछ। If you really want to learn and excel in your engineering studies, come join me at Aalsi Engineer.
हाँ, तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो I am sure आपके पास नोटबुक आपने सामने रखी होगी और साथ में पेन भी रहा होगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि आप पूरा ध्यान दो किस तरीके से m3 का, E&TC का ओवरऑल पैटर्न होने वाला है insem के लिए, ये आपको समझ में आना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मैं आपको डंके की चोट पे कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। आप सभी को पता है m3 का सिलेबस हले हर एक ब्रांच को अलग अलग है, लेकिन अगर आप देखोगे, आप अगर मुझे पूछोगे कि सर क्या लगता है आपको, तो भाई साहब बीइंग एन E&TC engineer मैं आपको बता दूं कि m3 का जितने सारे ब्रांचेस है उन सारे ब्रांचेस में अगर सबसे सेकंड टफेस्ट वाला अगर सिलेबस सेट किया होगा तो वो m3 का किया हुआ है E&TC का। अब बोलोगे सर पहला किसका है? m3 इलेक्ट्रिकल सबसे डिफिकल्ट है, उसके बाद m3 E&TC सबसे डिफिकल्ट है और उसके बाद बाकी के सारे लाइनअप पे लगते हैं। इसका मतलब है कॉम्प, आईटी, मैकेनिकल, सिविल वाले बच्चों को E&TC वाले बच्चों से ज़्यादा एज मिलता है। ये बात तो भाई इसमें कोई दो राय है नहीं। तो चलिए फिलहाल तो strategy के बारे में बात करते हैं, किस तरीके से हम लोगों को वर्कआउट करना है। मीनवाइल आपको एक बहुत अच्छी चीज़ मैं आपको बता दूं तो अभी एक दो दिनों पहले ही मुझे एक मैसेज आया था, जैसे इनसेम का टाइम टेबल रिलीज हुआ था, ये पास आउट वाला बच्चा जिसका मुझे मैसेज आया है कि उसको आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो पीछे, इन सेमेस्टर में उसको 29 मार्क्स है आउट ऑफ 30 और एंड सेम में उसको 70 आउट ऑफ 70। अब मुझे पता था कि जब ऐसा कुछ मैसेज देखोगे तो आप मुझे पूछोगे सर क्या इस, ये इसका प्रूफ क्या है कि ये आपको उसी ने भेजा हुआ है, तो भाई साहब इसीलिए ये देख सकते हो उसका, उसके जो मार्क्स है उसका मैंने स्क्रीनशॉट निकालने के लिए बोला था, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये उसका स्क्रीनशॉट, और please have a look at this, ये मार्क्स उसके एंड सेम के यानी कि 70 आउट ऑफ 70। तो भाई साहब बहुत प्यार से सिखाता हूँ और अगर आप अच्छे से सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे तो भाई आप भी इनमें से कोई एक जरूर बन सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग। सबसे पहले तो ये देखो, ये रहा आपका engineering mathematics का 3 का E&TC का प्रीवियस पेपर। अब प्रीवियस पेपर मतलब सच में ये प्रीवियस ईयर का पेपर है क्या? तो नहीं, अभी जनवरी 2023 में इन लोगों की इन सेमेस्टर हुई थी दोस्तों। तो जनवरी 2023 का इनसेम का पेपर ये मैंने सामने रखा है। बहुत लोगों ने ऐप के ग्रुप पे मैसेज डाला था कि सर हमें ये कॉपी चाहिए, ये पेपर चाहिए था, तो ले लो भाई, ये पेपर आपके सामने रखा हो। यूनिट 1 और यूनिट 2 है, टोटल 30 मार्क्स है, पाँच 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 मार्क्स के हिसाब से इसके टुकड़े किए हुए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। यूनिट नंबर 1 को, अ, क्वेश्चन 1 और 2 में इस तरीके से इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया है, बीच में यहाँ पे ऑरिंग करा हुआ है। सिमिलरली यूनिट नंबर 2 को इन लोगों ने क्वेश्चन 3 और क्वेश्चन 4 में डिस्ट्रीब्यूट करा हुआ और बीच में आपको यहाँ पे ऑरिंग दिया हुआ है। अब इस पेपर पे मैं जरूर आऊंगा, लेकिन एंड में आऊंगा जहां पे यूनिट 1 और यूनिट 2 के बारे में सबसे पहले तो आपको कुछ आइडिया दूं, फिर अपन पेपर के देखते कि सर इसके सवाल जवाब है कहाँ पे। तो भाई साहब अगर आपने अपने Aalsi Engineer के ऐप पे जो नोट्स दिए हुए वो ढंग से देखे तो ये सारे के सारे सवाल जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं उनके जवाब मैंने पीडीएफ में दिए हुए हैं, वो भी करेक्ट वाले। आप लोग कहीं से भी कोई भी बुक लेते हो जहां पे टाइपिंग की मिस्टेक तो होती होती है या फिर गलत तरीके से गलत मेथड से सम को सॉल्व किया जाता है, तो ऐसा कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। करेक्ट ऑथेंटिक जो मॉडल क्वेश्चन आंसर्स रहते हैं उस हिसाब से यूनिवर्सिटी के मॉडल आंसर के हिसाब से मैंने सारे के सारे आंसर्स ऑलरेडी आपको दिए हुए हैं दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो यूनिट नंबर 1, तो आप सब लोग देख सकते हो यूनिट नंबर 1 का नाम है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है LDE। अब इस यूनिट में है कौन से कौन से लोग, तो सारे लोग मैंने लेफ्ट हैंड साइड में लिखे हुए हैं। अब देखो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। ढंग से देखोगे तो बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी, समझ में भी आना शुरू हो जाएगा। आप बस यहाँ पे देख लेना, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन का मतलब है हम यहाँ पे हमेशा क्या फाइंड आउट करते हैं दोस्तों, वाईसी फाइंड आउट करते हैं। When it comes to finding YC, एक चीज जरूर याद रखना कि सिर्फ वाईसी एग्जाम में कभी नहीं आता है, लेकिन वाईसी के बिना कोई सम नहीं रहता है। तो आपको हर एक सम में वाईसी फाइंड करना मैंडेटरी है।
जो कि आपको बेसिकली आपके y यानी कि पूरे के पूरे LDE का सोल्यूशन देने की कोशिश करता है। अब इसके साथ साथ आप यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिखा हुआ है, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है short cut method. दोस्तों ये YC फाइंड आउट करने की मेथड है। उसके बाद ये जो तीन मेथड्स आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, एक लिखा हुआ है short cut method, दूसरा लिखा हुआ है, सॉरी दूसरा कॉचीज लीजेंडर्स है, तो इसको अभी मैदान में नहीं लाते। ये देखो, ये short cut method, उसके साथ general method and method of variation of parameter, ये जो मैंने तीन ब्रैकेट करके आपको दिखाया हुआ है, ये तीन मेथड है जिससे आप लोग वाई पी को फाइंड आउट कर सकते हो। अब देखो short cut method हो गई, जनरल मेथड है, उसके साथ वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, इससे आपका वाई पी बन जाएगा। वाई पी बनने के बाद आपको करना पड़ता है कॉचीज लीजेंडर्स वाला मेथड, जिसको काम करना पड़ेगा। Next is simultaneous differential equation, उसके बाद है symmetrical simultaneous differential equation and applications. अब बोलोगे सर ये टाइटल तो हमें भी पता है, आप ऐसा क्या कर रहे हो जिससे हमें फायदा हो? तो भाई साहब ये आपका जनवरी 2023 का यूनिट नंबर वन का लेखा जोखा, जहां पे आप खुद देख सकते हो पेपर पैटर्न क्या है। पेपर पैटर्न चिल्ला चिल्ला के आपको बता रहा है कि यहाँ पे सबसे पहला सवाल, जहां पे आपको तीन सवाल दिए जाते हैं उसमें से एनी टू सॉल्व करने हैं। एनी टू का मतलब है एक तो short cut method पे आएगा, या फिर वेरिएशन ऑफ पैरामीटर पे आएगा, या फिर कॉचीज या फिर लीजेंडर्स डिफरेंशियल इक्वेशन पे आपको सवाल मिलेगा। आप अगर देखोगे इन तीनों में से आपको कोई भी दो सॉल्व करने हैं, यानी कि दस मार्क्स आपके जेब में। उसके बाद आपको नेक्स्ट सॉल्व करना है सिमेट्रिकल साइमल्टेनियस इक्वेशन, जो कि यहाँ पे पूछा गया है सेपरेटली पांच मार्क के लिए। सिमेट्रिकल साइमल्टेनियस इक्वेशंस को कोई ऑरिंग नहीं आता है, इसीलिए सिमेट्रिकल साइमल्टेनियस इक्वेशन बहुत ध्यान से करना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट ऑरिंग में अगर आप देखोगे, ये हो गया पंद्रह मार्क। अब बोलोगे सर इसमें तो ज्यादा पढ़ाई हुई नहीं है, तो देखो ऑरिंग में आपको क्या करना पड़ेगा। Shortcut method again, variation of parameter again and Legendre's differential equation यहाँ पे आ गई है, और तो और यहाँ पे आ चुका है आपका एप्लीकेशन। हर एक के बारे में डिटेल में बात करेंगे, लेकिन दो तीन चीजें जो मैं आपको यहाँ पे बता दूं, देख लो भाई, आप कितना भी भागो कितना भी दौड़ो, क्या आपको ऐसे नहीं लग रहा है इधर short cut method है तो इधर भी short cut method है? इसका मतलब है short cut method जो है वो सबसे ज्यादा जरूरी है, आपको ऊपर भी और नीचे भी उसके ऊपर सवाल पूछे गए हैं। नंबर दो, variation of parameter, variation of parameter, इसका मतलब है वेरिएशन ऑफ पैरामीटर भी हमें बहुत अच्छे से आना जरूरी है, क्योंकि ऊपर भी पूछा हुआ है नीचे भी पूछा हुआ है। मेरा तो मानना बहुत सही है। E&TC का पैटर्न देखते हुए मैं आपको ये बात जरूर बता सकता हूं कि अगर आप short cut method के short cut method के सेवन केसेस और वेरिएशन ऑफ पैरामीटर ढंग से करोगे तो एनी टू तो वैसे भी कवर हो जाएगा, दस मार्क्स आपको वैसे भी मिलने हैं, तो ये बहुत ढंग से आपको करना जरूरी है। अब बारी आती है कॉचीज लीजेंडर, जिसको मैं वापस से स्टार करूंगा। मैं हमेशा कहता हूं कॉचीज और लीजेंडर्स दोनों अलग अलग एक्स्ट्रा टाइम देके पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपने बस कॉची की पढ़ाई अच्छे से करी तो आपको लीजेंडर्स डिफरेंशियल इक्वेशन आना खुद ब खुद शुरू हो जाएगा, बिकॉज ये buy one get one offer के अंडर आता है। सिंपल है। अब सर जी ये तीन चीजें आपने बताई, इसमें से कोई भी दो आएंगे तो हमें इसी किसी भी तरीके से दस मार्क्स तो मिलने हैं। इसके बाद हम लोगों ने क्या करना चाहिए, तो आपका पेपर आपको चिल्ला चिल्ला के बताता है कि एक सम आता है सिमेट्रिकल साइमल्टेनियस में, यहाँ पे दो उसके मेथड्स है, एक को बोला जाता है मेथड ऑफ ग्रुपिंग और दूसरे को बोला जाता है मेथड ऑफ मल्टीप्लायर्स। अब दोनों में से किसी पे भी सवाल आ सकता है। जो प्रीवियस पेपर था, मुझे पर्सनली लगता है प्रीवियस पेपर्स में मेथड ऑफ मल्टीप्लायर के ऊपर सम आया था, तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाई ये सिमेट्रिकल साइमल्टेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में कुछ ट्रिक्स है, उनको यूज करके आपको सम को सॉल्व करना पड़ता है और उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको वीडियो देखना पड़ेगा। कहां से देखना पड़ेगा, एज यूजुअल aalsi engineer का ऐप, जहां पे m3 का आपका स्पेशली डिजाइन कोर्स है। अब इसके साथ साथ नेक्स्ट है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन किसके ऊपर है? एप्लीकेशन आते हैं आपके इलेक्ट्रिकल सर्किट के ऊपर। तो इलेक्ट्रिकल सर्किट्स मतलब भाई रेजिस्टर होता है, इंडक्टर होता है, कैपेसिटर होता है, इनके ऊपर कुछ आपको सवाल पूछे जाएंगे, वो एप्लीकेशंस आपको आना जरूरी है। आपको सच्ची में बताओ, देखो बिना झगड़ा किए आपको दो तीन चीजें मैं बताना चाहता हूँ। अगर आप एप्लीकेशंस कर, करने लगोगे तो यू विल फाइंड कि आपको एप्लीकेशन में जरूरत पड़ती है, आपको जस्ट अ सेकेंड, आपको एप्लीकेशन में जो जरूरत पड़ती है वो पड़ती है वाईसी की, और वाईसी के साथ साथ आपको लगता है यहाँ पे short cut method. सिमिलरली किसी को बताओ मत, ये जो कॉचिज लीजेंडर्स वाली मेथड है इसमें भी वाईसी की और आपको जरूरत पड़ती है भाई साहब short cut method की। मतलब short cut method इतनी प्यारी मेथड है कि आप कहीं पे भी जाओ, बहुत जगह पे short cut method आपको लगती ही लगती है, तो आपको प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। एक और हिंट बताता हूँ, इसके सात केसेस है, सात केसेस में से एक दो तीन चार पाँच छः सात में से छः नंबर की केस कभी नहीं आती है एग्जाम में, and this is very least asked case, जो कि केस नंबर थ्री मैंने यहाँ पे बोला हुआ है। इसका मतलब है काम किसके ऊपर करना है। अच्छा केस नंबर वन इजी भी है, चल ये भी लिख दूं, तो आप समझ लो आपको काम अगर करना है तो बहुत सटीक तरीके से करना होगा। आपको सात में से पांच ही केस बहुत ढंग से करने होंगे, जिसमें से एक और इजी यानी कि चार ही केसेस के ऊपर आपको भरोसा करना है। केस टू और केस थ्री दोनों बाय वन गेट वन के स्कीम के अंडर भी आते हैं। ये मैंने बहुत अच्छे से सिखाया हुआ है केसेस का भी सारा का सारा एलिमेंट। आप प्लीज ढंग से प्यार से ये सारी चीजें जरूर करोगे। और एक बात, बच्चों के डाउट्स, डाउट नंबर एक, सर क्या हम लोगों ने फिर simultaneous linear sorry simultaneous differential equation करना है? Doubt number two, sir how about general method, करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए? तो मैं आपको बताता हूँ, आपका प्रीवियस पेपर जिस तरीके से सेट हुआ था उस हिसाब से अगर देखा जाए तो जनरल मेथड भले ही ना आया हो, लेकिन पर्सनली स्पीकिंग अगर यूजुअली वेरिएशन ऑफ पैरामीटर कहीं एक जगह पे आया तो ऐसा बोला जाता है, ऐसे previous papers, previous to previous papers बताते हैं कि वेरिएशन ऑफ पैरामीटर जो है वो रिपीट नहीं होता है, उसकी जगह पे आपको जनरल मेथड का सवाल आ सकता है। तो भाई चॉइस आपकी है। अब ये हायरार्की कैसी है, जिनको स्टार करा हुआ है, रादर ये देख भाई, जिनको स्टार करा हुआ है वो आपको कंपलसरी करने हैं और जिनको स्टार नहीं किया हुआ है वो आपको प्रैक्टिस में रखने हैं, आपको अगर समय मिला तो। ये चीज़ें अगर आप ढंग से करोगे तो भाई साहब पंद्रह में से पंद्रह आपको मिल सकते हैं। एक और अच्छी चीज़, सर क्या मैथ्स पढ़ाते हो सर, आपकी वीडियो देख के बहुत मज़ा आता है। भाई मज़े करने के लिए वीडियो नहीं बनाता हूँ मैं, आपको जब भी मैथ सीखना होता है तो पेन पेपर सामने रखो और वो सारे सम जो मैं सिखा रहा हूँ वो आपको ढंग से आते कि नहीं एक बार बिना देखे बिना नोट्स पढ़े आपको लिख के देखने पड़ेंगे। जहाँ पे डाउट्स आएगा वहाँ पे वापस आप नोट्स में जा सकते हो और देख सकते हो कि कहाँ पे आप गलत जा रहे हो। इज दैट क्लियर टू? तो ये था भाई यूनिट नंबर वन के बारे में। होपफुली आपको यूनिट नंबर वन के बारे में एक बेसिक इंसाइट, बेसिक आइडिया जो है वो आ चुकी होगी। Let's start off with unit number two now. One की तो आइडिया मैंने आपको दे दी, लेकिन यूनिट नंबर टू अगर आप देखोगे तो यू विल अंडरस्टैंड कि आपको fourier transform के साथ साथ एक और ट्रांसफॉर्म है जिसकी पढ़ाई करना जरूरी है, जिसका नाम है z transform. अब करना क्या क्या पड़ता है यार इसके लिए? नंबर वन आपको इंटीग्रेशन आना जरूरी है, नंबर टू आपको थोड़ी बहुत ट्रिग्नोमेट्री आना जरूरी है, और नंबर तीन आपको कुछ basic basic formulas, even function क्या होता है और फंक्शन क्या होता है ये पता होना जरूरी है। अब इसके साथ सर आप लाइनअप तो बता दो, तो fourier transform की लाइनअप लिखिए और z transform की लाइनअप लिखिए, दोनों मिला के बहुत ज़्यादा वैसे तो होता है नहीं, बट फिर भी पहले अपन पेपर के पास जाते हैं। पेपर क्या कहता है, जनवरी 2023 का यूनिट नंबर टू के लिए जो सेट किया गया पेपर था वो कैसा था मैं बताता हूँ। एक डेडिकेटेड क्वेश्चन आता है फोरियर के ऊपर, फिर उसके बाद आपको एनी वन किया जाता है जहां पे झगड़ा होता है जेड और इनवर्स जेड में, तो आप दोनों में से जो अच्छा पढ़ चुके हो वो अच्छे से यहाँ पे कर लो। तो एक फोरियर का सम आया, एक जेड का फॉर एग्जांपल आपने करा, और दूसरा जो सम आता है वो आता है एप्लीकेशन का। And let me tell you something, ये जो एप्लीकेशन है ये फोरियर का नहीं है भाई, नहीं तो वापस मेरे ऊपर चिल्लाओगे। ये एप्लीकेशन है वो है z transform का एप्लीकेशन डिफरेंस इक्वेशन वाला। तो देखो अगर आप इस वाले पैटर्न में देखोगे तो टेक्निकली स्पीकिंग फोरियर आया, जेड आया और जेड आया, यानी कि z transform पूछा गया कितने मार्क्स के लिए दोस्त, दस मार्क के लिए, और फोरियर पूछा गया है पांच मार्क के लिए। अब आपके पास चॉइस है, इसके बाद वाले और इनको देखो, फिर जाके आपको कुछ और डाउट्स जो है वो आपके शायद से क्लियर हो जाएंगे। तो ये देख लो यहाँ पे एनी टू में वापस जेड और इनवर्स में इन लोगों ने झगड़ा लगाया, इसका मतलब है कोई भी एक कर लो ढंग से आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको Z का सवाल है, उसके बाद एक फोरियर और उसके बाद इनवर्स फोरियर का सवाल पूछा है। इसका मतलब है यहाँ पे fourier transform जो है वो दस नंबर लेके आगे है और z transform को पांच नंबर है। तो इसका मतलब है एक सिंपल सी strategy बताता हूँ भाई साहब, फोरियर और Z इन दोनों को आप पढ़ना शुरू करो। मुझे पर्सनली लगता है ये छोटा है, लेकिन इसमें ज़रूरी है आपको इंटीग्रेशन आए और सबसे ज़रूरी है आपको इसके क्या पता हो प्री रिक्विजिट। भाई साहब एक वीडियो है अपने ऐप पे फ्री में डला हुआ है जहाँ पे प्री रिक्विजिट से इस पर्टिकुलर फोरियर को रट्टा कैसे मारने का और इसको याद कैसे रखने का है। जब आप देखोगे ना आपको समझ में आ जाएगा, आपको एक बेसिक लाइनअप मिल जाएगा और फिर आप फोरियर और इनवर्स fourier transform को एकदम फटाक से सॉल्व कर सकते हो। एक और सवाल, क्या लगता है सर आपने इसके सवाल जो है वो एग्जाम में आए हुए दिए? भाई साहब पीडीएफ देख लो, सारे के सारे सवाल विथ जवाब मैंने ऑलरेडी पीडीएफ में डाले हुए हैं, भले वीडियो ना हो उसका, लेकिन पीडीएफ में एकदम करेक्टेड वाले मॉडल आंसर्स वाले क्वेश्चन के आंसर्स जो है वो मैंने एकदम सही तरीके से लिखे हुए हैं। अब having said this, fourier transform छोटा है, आपको हार्डली तीन सॉरी चार, चार वीडियोस रहेंगे, उसमें आपका काम बन जाएगा। बट द फैक्ट इज, आप देख लो इनमें से आप किसके ऊपर भरोसा रखोगे। मेरे हिसाब से बहुत सारे बच्चों को जिनको फोरियर इजी जाता है उन लोगों ने अटेम्प्ट करना चाहिए, 10 मार्क के लिए फोरियर आता है यहाँ पे। और फिर देखो इस केस में आपको थोड़ी सी लिबर्टी मिलती है कि आप में से कुछ बच्चे जो कि 30 आउट ऑफ 30 नहीं चाहते हैं उनको मैं बता दूं कि भाई साहब दो टॉपिक है कि नहीं, एक फोरियर एक जेड, दो दो में से एक कोई परफेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे 10 मार्क का या फिर यहाँ पे 10 मार्क का लॉट ओपन होता है। इसका मतलब है यहाँ पे 5 मार्क जा सकते हैं एट द एक्सपेंस ऑफ कोई भी एक टॉपिक। तो चॉइस आपका है। आप में से कुछ बच्चे जिनको सिर्फ 20 मार्क्स चाहिए उनको मैं बताता हूँ, 20 के लिए जो लोग जाने वाले हैं उनको बताता हूँ, उन्होंने इन दोनों ट्रांसफॉर्म में से कोई एक ट्रांसफॉर्म को स्किप किया तो चलेगा, लेकिन दूसरा बहुत अच्छा करना पड़ेगा। और एप्लीकेशन वाला टॉपिक जो है एलडी का वो स्किप किया तो भी चलेगा, तब जाके आप 20 पे आ सकते हो मेरे भाई। तो देखो चॉइस आपके ऊपर है, लेकिन जिनको बहुत अच्छे से पढ़ना है मेरी रिक्वेस्ट है, इतना भी डिफिकल्ट नहीं है जितना लोगों को लगता है दोस्त। आप पढ़ना तो शुरू करो, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये टॉपिक जब आप पढ़ोगे तब। फोरियर जो होता है ना, फोरियर के बेसिकली 3 ट्रांसफॉर्म है। एक को बोला जाता है पापा ट्रांसफॉर्म जो कि ओरिजिनल fourier transform है, दूसरे दो उनके बेटे ट्रांसफॉर्म है, फोरियर कोसाइन और फोरियर साइन ट्रांसफॉर्म। तो पापा, बेटा 1, बेटा 2, इनमें से कोई भी जो है वो अंडर आता है फोरियर के, जहां पे इवन फंक्शन हो तो एफसीटी और ऑड फंक्शन हो तो एफएसटी यूज किया जाता है। तो सिंपल चीज है भाई, आपने फोरियर को हाथ ही नहीं लगाया हुआ है तो बेस्ट चीज आपको बताता हूँ क्या करना है। रात में अराउंड 10, 10:30, 11 बजे मस्त खाना वाना खा के आप बैठो, ईयरफोन्स लगा लो, वीडियो लगा लो, पेन पेपर सामने रखो और ये फोरियर शुरू करो। मैं आपको बता दूं ये ओवरऑल पूरा का पूरा यूनिट जितना मुझे लगता है ना, ये पूरा का पूरा यूनिट जो है वो आप लोग कवर कर सकते हैं विद इन 6 आवर्स। हाँ, लेकिन अगर आप यूनिट नंबर 1 के लिए मुझे बोलोगे तो मैं भाई यूनिट नंबर 1 के लिए थोड़ा सा अजीब से काम करूंगा, क्योंकि मुझे पता है यूनिट नंबर 1 में राइटिंग प्रैक्टिस बहुत मैंडेटरी है। आज ही मैंने ऑफलाइन बच्चों की टेस्ट ली, कुछ बच्चे अभी भी यहाँ पे ऑनलाइन है तो आप उनको पूछ सकते हो, या फिर मैं कभी उनके एक्सपीरियंस आपको डायरेक्टली बता ही दूँ। जिन लोगों की ऑफलाइन एग्जाम ली थी उनका ये कहना था कि सर आधा सम जमता है, उसके बाद आधे के बाद कंफ्यूज होना शुरू हो जाता है, तो प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है सर। ये चीज़ें हो रही है भाई बच्चों के साथ, तो बहुत ज़रूरी है कि आप राइटिंग प्रैक्टिस करो। पेपर टाइम मैनेजमेंट में बताता हूँ, जो लोग 30 में से 30 का अटेम्प्ट करने वाले हैं मैं उनको बताता हूँ गारंटी वारंटी के साथ एंड एंड में आपको बहुत हेवी जाने वाला है, बिकॉज पूरा पेपर यानी कि 3 सवाल यूनिट 1 के, 3 सवाल यूनिट 2 के, 6 सवाल सॉल्व करना एक घंटे में थोड़ा सा नामुमकिन जैसा है, तो लास्ट में आपके मार्क्स जा सकते हैं। बेटर ऑप्शन आप टेस्ट दो, आप जितनी टेस्ट दोगे उतना आपका काम सही होगा। अभी फिलहाल मेरे पास यूनिट नंबर 1 का टेस्ट पेपर रेडी है, चाहिए तो मैं आज अभी ग्रुप पे डाल देता हूँ, और 1+2 का टेस्ट पेपर सैटरडे को आएगा, सैटरडे मैं ग्रुप पे डाल दूंगा ताकि आपको पढ़ाई करने के लिए आसानी हो जाए।
आई होप सो कि यूनिट नंबर वन और यूनिट नंबर टू की जो मैंने strategy आपको बताई है वो आपको ढंग से समझ में आई है। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपको करना क्या है यार, आपको ऐप डाउनलोड करना होगा और ऐप पे मैंने ये पीडीएफ डाली हुई है तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको कुछ डिटेल में इसके ऊपर काम करना है तो। होपफुली सब कुछ आपको समझ में आ रहा है। अब इसके बाद आप अच्छे से पढ़ाई करो। आप सबको ऑल द वेरी बेस्ट और मिलते हैं अभी किसी नेक्स्ट सेशन के लिए। तब तक के लिए thank you, thank you so much.